दोस्तों नमस्कार, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों मार्केट की एक और धमाकेदार कंपनी ने अपने क्वार्टर थर्ड के नंबर शो किए हैं, ठीक है। अब देखिए कैसे किए हैं क्वार्टर थर्ड के नंबर शो, ठीक है। सबसे पहले तो हमारी नज़र इस पर रहने वाली है। अब आप लोगों को पता है हम एक क्वार्टर थर्ड के नंबर देख के, ठीक है, और बाकी की कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन देख के आगे लॉन्ग टर्म का एक अनुमान लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों कल का नहीं बता सकते कि कल मार्केट इसका कैसा welcome करेगा, मार्केट को पसंद आएगा ये नंबर या नहीं, ये तो हमें कल ही पता चलेगा। हाँ, अच्छे अनएक्सपेक्टेड नंबर भी शो कर देना तो भी हो सकता है स्टॉक कल गिर जाए, या कोई स्टॉक अगर बेकार नंबर भी शो कर देता है तो स्टॉक भाग जाता है दूसरे दिन। मतलब इंट्राडे में तो उसका कुछ भी परफॉर्मेंस हो जाता है, लेकिन दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए ही हम ये फंडामेंटल कंडीशन देखते हैं। तो जरूर दोस्तों आप इस कंपनी पर नज़र बना के रखिए, आप लोगों को बहुत बड़ी-बड़ी अपॉर्चुनिटी ये कंपनी दे सकती है, जिसके लिए तो इसको मार्केट की एक धमाकेदार दिग्गज बोल सकते हो, स्टॉक या कंपनी बोला जाता है। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि कैसे नंबर है और कौन सी कंपनी के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं आपको बोलूँगा, अभी आपने अगर चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे ऐसे धमाकेदार अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। चलिए उस कंपनी की ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, कंपनी का कंसोलिडेटेड वाला नंबर आप लोगों के सामने है। वे अमाउंट जो भी है, मतलब जितना भी है फिगर्स ये सब मिलियंस में। पोर्शन तो आप लोगों को मालूम ही है, 20 का रिजल्ट है, ठीक है, मतलब 2020 का दिसंबर का रिजल्ट है, 21 सितंबर मतलब क्वार्टर सेकंड का रिजल्ट है, और ये क्वार्टर थर्ड 2021 अभी का रिजल्ट है, ठीक है। तो ये पोर्शन तो आप लोगों को मैंने समझा दिया, थोड़ा सा और मैं जूम कर लेता हूँ तो आप लोगों को और अच्छे तरीके से दिखेगा। आशा करता हूँ नंबर आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से शो हो रहे होंगे। मैं एक बार और रीड करके आप लोगों को बताऊंगा। तो सबसे पहले टोटल इनकम, पारी की शुरुआत कैसे हो रही है सबसे पहले हम वो देखते हैं, ठीक है। पारी की शुरुआत में देखिए कितना यहाँ पर कंपनी ने इनकम किया है, 5338। कितना, 5338 इस क्वार्टर में, ठीक है। सितंबर क्वार्टर में ये चार हज़ार संतानवे का था, कितना, चार हज़ार संतानवे। आप इसको राउंड फिगर में 4100 भी मान सकते हो। और दिसंबर 2020 लास्ट ईयर की अगर मैं बात करता हूं, वहां पर कंपनी ने 3114, आप इसको राउंड फिगर में 3115 भी मान सकते हो। मतलब दोस्तों ये नंबर बहुत अच्छे हमें देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। मतलब पारी की शुरुआत अगर हम देखें ना तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बहुत अच्छी देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों अभी मिडिल ओवर ऑर्डर के ऊपर काफ़ी दामोदार होता है। आपने, आपको पता होगा कि हर टीम के, हर टीम ये सोचती है कि मेरा मिडिल ऑर्डर काफ़ी मजबूत हो जाए। क्यों? क्योंकि वो मुझे आगे तक लेके जा सकता है। मिडिल ऑर्डर में दोस्तों सब, सब चीज़ इंपॉर्टेंट होती है। तो मिडिल ऑर्डर में यहाँ पर एक्सपेंसेस है। एक्सपेंसेस में दोस्तों फाइनेंशियल कॉस्ट, कंपनी की ठीक है। उसके बाद एम्प्लॉय की सैलरी, कंपनी का मेंटेनेंस चार्ज और बहुत सारे दोस्तों एक्सपेंसेस आ जाते हैं। मतलब मिडिल ऑर्डर में आप अगर देखेंगे तो मिडिल ऑर्डर में इतने सारे नाम हैं, ठीक है, इतने सारे नाम हैं। जो मिडिल ऑर्डर में अगर आप देखेंगे तो टोटल एक्सपेंसेस मतलब कितने मिडिल ऑर्डर का परफॉर्मेंस है, मिडिल ऑर्डर का परफॉर्मेंस है 3180 का, 3180 का मतलब इतना इनकम इतना खर्चा, ठीक है। सितंबर क्वार्टर में इतना इनकम, 2770 का खर्चा, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो दिसंबर 2020 में इतना इनकम और 2240 के आसपास का खर्चा आप बोल सकते हो। तो खर्चा दोस्तों यहाँ पर डेली बेसिस पे भी इंक्रीज हुआ है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी इंक्रीज हुआ है और दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी इंक्रीज हुआ है। बहुत छोटी-छोटी कंपनियां क्या करती है, इसको कंट्रोल नहीं कर पाती है एक्सपेंसेस को। जब ये इनकम को वो बढ़ाना चाहती है ना, वो बढ़ा तो देती है, ठीक है, लेकिन उसके पैसे पैसा बहुत खर्च कर देती है। तो ये जो टोटल इनकम यहाँ से निकाल के लाती है ना वो, तो वो माइनस में चले जाती है नीचे जाके, ठीक है। अब एक्सपेंसेस बढ़े हैं इस कंपनी के भी, आप देख सकते हो सालाना तौर पे भी, क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे भी। तो उसके बाद क्या परफॉर्मेंस है वो अब हम देख लेते हैं। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर रिजल्ट तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, आप बोलोगे कि इसमें कोई सेंस नहीं है, ऐसा तो सब कोई बता सकता है, ऐसा तो फोर्थ स्टैंडर्ड में पढ़ने वाला बच्चा भी बता सकता है, लेकिन दोस्तों असली मज़ा तो अब आप लोगों को आने वाला है, ठीक है। ये खर्चा तो हो गया, खर्चे का बाद जितना भी इनकम बचा है, जैसे कि ये यहाँ पर कोई अभी एडजस्टमेंट नहीं है, यहाँ पर कोई अभी टैक्स पे नहीं हुआ है। तो कंपनी के हाथ में कितना टोटल पैसा बचा है दोस्तों, इक्कीस हज़ार सॉरी इक्कीस सौ छप्पन का, मतलब दो हज़ार एक सौ छप्पन का। कितना, दो हज़ार एक सौ छप्पन का यहाँ पर कंपनी के हाथ में इनकम बचा है। ये अभी का है। सितंबर क्वार्टर की अगर मैं बात करता हूँ, वहाँ पर दोस्तों 1326 का इनकम था, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे ना तो जो हम अगर इसको कंपेयर कर रहे हैं लास्ट ईयर से, तो वहाँ पर मात्र 870 का था, ठीक है। ये नोट कर लीजिए एक बार, क्यों? क्योंकि थोड़ा सा भी नीचे जाके आपको प्रॉब्लम होने वाला है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखिए और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखिए, ठीक है, बहुत ही अलग नंबर हमें देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर अभी टैक्स गवर्नमेंट ले जाएगी, ठीक है, यहाँ पर गवर्नमेंट टैक्स ले जाती है, देन उसके बाद एडजस्टमेंट होता है, तो गवर्नमेंट ने टैक्स ले गई। उसके बाद आप देखेंगे तो फिगर्स है ना दोस्तों कुछ अलग ही होंगे, कुछ अलग ही फिगर्स कैसे आ जाएंगे मैं अब आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कुछ एक्सपेंसेस आइटम, ये देखिए, ये एक्सपेंसेस आइटम अभी ऐड हो चुके हैं। ये एक्सपेंसेस आइटम वो होते हैं जो कंपनी दोस्तों कभी-कभी, कभी या किसी बार पैसा कमाती है। जैसे मान लीजिए आप साल भर से नौकरी कर रहे हो, ठीक है, आपका पैकेज है चार लाख रुपए का, ठीक है, तो आप साल भर में चार लाख ही कमाओगे। और मान लीजिए कभी आपने लॉटरी टिकट खरीद लिया, ठीक है, और आपको एक करोड़ रुपए आपने जीत लिए, तो आपने साल भर में कितने पैसे कमाए, एक करोड़ चार लाख रुपए। लेकिन आपकी पैसिव इनकम कितनी रहेगी, चार लाख की रहेगी। ये तो आप हर बार थोड़ी नहीं जीत पाओगे, या तो एक ही बार जीते हैं। तो ये वैसे दोस्तों क्या रहता है, एक्सपेंसेस रहता है, ठीक है। अब यहाँ पर आने के बाद दोस्तों एक्सपेंसेस और बढ़ गया। आप देखिए ये एक्सपेंसेस क्यों बढ़ा है, ये मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, ठीक है। ये एक्सपेंसेस बढ़ने के बाद अगर आप देखेंगे ना तो ये वाला क्वार्टर है ना दोस्तों, मतलब सितंबर क्वार्टर है ना, दिसंबर क्वार्टर से आगे निकल चुका है, ठीक है। ये काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, जिसके कारण ही दोस्तों ये मुझे अपडेट करना पड़ा है। आप अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पर सब टैक्स भी पे हो गया, सब कुछ पे होने के बाद अगर आप देखेंगे ना तो इस क्वार्टर में कंपनी ने कितना प्रॉफिट निकाला, जैसे आप देखिए net profit for the period, इस क्वार्टर में कंपनी ने पैसा निक-, पैसा कमाया है छियालीस हज़ार दो सौ तिरानवे का। कितना, छियालीस हज़ार दो सौ तिरानवे का ये कंपनी ने पैसा कमाया है। अगर मैं बात करता हूं दोस्तों कंपनी के सितंबर क्वार्टर के परफॉर्मेंस की, वहां कंपनी ने तिहत्तर हज़ार छः सौ तिरानवे का, उम, इनकम किया था, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो मात्र लास्ट ईयर की अगर मैं बात करता हूं दिसंबर 2020 की, वहां पर कंपनी ने 6,790 का ही प्रॉफिट कमाया। अब आप देख सकते हो कितना डिफरेंट हो गया है, जबकि टोटल इनकम तो 5000 से शुरुआत हुआ था, तिरपन सौ से शुरुआत हुआ था और ये प्रॉफिट कन्वर्ट होकर 4600 बन गया है। तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ, आपने देखा होगा कि मार्केट में सितंबर क्वार्टर में क्या हुआ था दोस्तों, सितंबर क्वार्टर में जोमेटो का लिस्टिंग हुआ था, ठीक है, जोमेटो जोमेटो का जो आईपीओ वो आया था, जब इस कंपनी ने अपना स्टेक सेल किया था, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद दोस्तों फिर यहाँ पर दिसंबर क्वार्टर में क्या हुआ था दोस्तों, पॉलिसी बाजार का आईपीओ आया था, तब कंपनी ने क्या किया था, अपना स्टेक फिर सेल किया था। तो ये वो वाला इनकम है। अगर आप नेट इनकम पकड़ के चल रहे हो ना, तो नेट इनकम आपको दोस्तों कंपनी का ये पकड़ के चलना पड़ेगा। इसमें से अगर गवर्नमेंट टैक्स भी ले जा रही है ना, तो ज़्यादा टैक्स नहीं ले जाएगी, ठीक है। आप 30% के हिसाब से तीनों में से टैक्स काट लीजिए, ठीक है, आपको नेट प्रॉफिट निकल के आ जाएगा जो कंपनी के जेब में जाता है। आप इसको प्रॉफिट मान के चलिए जो आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। यहाँ पूरा इग्नोर कर दीजिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपने किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करके रखा है और वो कंपनी अब मार्केट में आ रही है, तो आपका, आप, आपको क्या करना पड़ेगा, आपका स्टेक सेल करना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है। तो वो प्रॉफिट आया क्योंकि आपने बहुत पुराना इन्वेस्टमेंट करके रखा था उस कंपनी में, अब वो पैसा तो बहुत सारा हो गया, ठीक है। तो वो पैसा अब कंपनी में वापस आने वाला है, तो वो काम, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आएगा, तो वो तो प्रॉफिट में ही यहाँ पर गेन होगा, तो वो तो शो करना ही पड़ता है सबके सामने। तो हमारा जो नेट प्रॉफिट है ना दोस्तों वो ये है, जिसके लिए मैंने बोला था कि इनको नोट करके चलिए। ये पूरा जो कंफ्यूज करने वाला मसला है ना, इनको बिल्कुल भी नोट मत करिए, क्योंकि यहाँ पर जोमेटो का आईपीओ आया था, ये उसका स्टेक सेल हुआ था सितंबर क्वार्टर में, दिसंबर क्वार्टर में पॉलिसी बाजार का आईपीओ आया था, तो ये उसका स्टेक सेल हुआ था, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप ईपीएस भी देखेंगे ना तो ईपीएस भी अनएक्सपेक्टेड है। देखिए ईपीएस बावन रुपये अट्ठासी पैसे का ईपीएस आप देख सकते हो पाँच सौ तिहत्तर रुपये पे आ गया है, ठीक है। ये सितंबर क्वार्टर में और इस दिसंबर में पाँच सौ सत्तावन रुपये पे आ गया है, सॉरी तीन सौ सत्तावन रुपये पे आ गया है। तो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर ईपीएस भी हमें देखने को मिल रहा है। अब आपको तो पता ही है कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हम इन्फो एज कंपनी, जिसे हम दोस्तों नौकरी डॉट कॉम के नाम से जानते हैं, हम उस कंपनी के रिलेटेड क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, आप देख सकते हो। तो कंपनी ने नंबर तो बहुत अच्छे शो किए हैं, अब ये पता चलेगा कि इस कंपनी का वेलकम कल कैसा होता है। चलिए इसका परफॉर्मेंस देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इन्फो एज का परफॉर्मेंस लास्ट ट्रेडिंग सेशन में तो कुछ उतना खास मूवमेंट नहीं था, चार हज़ार तीन सौ छियानवे रुपये के आसपास स्टॉक क्लोज हुआ है। लास्ट पाँच दिन में काफ़ी ज़्यादा स्टॉक गिर चुका है, इसका लगभग सवा आठ परसेंट के करीब। लास्ट एक महीने में देखेंगे तो इक्कीस परसेंट से ज़्यादा गिर चुका है। यह हमारे लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि स्टॉक इतना सस्ता हो चुका है, ठीक है। लास्ट छः महीने में देख सकते हो सत्रह परसेंट की गिरावट है। लास्ट एक साल में भी स्टॉक में गिरावट दिख रही है। लास्ट पाँच साल की अगर मैं बात करता हूं तो दोस्तों लगभग 426 परसेंट का रिटर्न है स्टॉक में। ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर हम देखेंगे तो ये कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी है और अपने शेयर होल्डर को लगभग उनतीस सौ बारह परसेंट का रिटर्न इसने मार्केट में दिया है। तो दोस्तों ये कंपनी आपको एक लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी दे सकती है, लेकिन इसको गेन करना आना चाहिए। इसके लिए हमें पूरा नॉलेज होना चाहिए, ठीक है, कि अर्निंग पर शेयर क्या रहा है। अब कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है, जो ईपीएस है, ठीक है, वो अब बढ़ के आया है, तो जो पीई अर्निंग रेशियो है, ठीक है, वो कम होना चाहिए। अगर वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे वो कम हो रहा है तो स्टॉक का जो प्राइस है ना वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ सकता है, ठीक है, क्योंकि कंपनी प्रॉफिट काफ़ी तेज़ी से कमा रही है। उसके साथ ही दोस्तों फंडामेंटल नॉलेज पूरा होना चाहिए, टेक्निकल नॉलेज पूरा होना चाहिए, तो कुछ भी मोमेंटम अगर मिलता है तो दोस्तों हम उसको कैप्चर कर चुके कर सकें, ये हमें पूरा नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए इन्फो एज को अपनी वॉच लिस्ट में रखिए, इसका मोमेंटम चेक करिए। हाँ, इसके रिलेटेड और भी कुछ चीज़ें पूछना है आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, प्रॉपर आपकी कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा। तो ये था दोस्तों एक धमाकेदार मार्केट का कंपनी जिसके बारे में हमने आपको अपडेट किया। तो ये अपडेट पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे ऐसे धमाकेदार अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।